सब्सक्राइब करें THE SPEED STUDY channel को और घंटी वाले बेल आइकन को ज़रूर दबाएं।
हेलो दोस्तों, आपका अपने परिवार THE SPEED STUDY पर एक बार फिर से स्वागत है। और आज जो है वो समय आ गया है, जैसा कि आप लोग बार बार हमसे पूछ रहे थे कि सर एयरफोर्स का जो है फॉर्म कब से आ रहा है, कब आ रहा है, कब आ रहा है। और आज आप लोग दोस्तों सरकारी रिजल्ट पर देखे होंगे भारतीय वायुसेना, जी हाँ दोस्तों, भारतीय वायुसेना की जो है दो, दोस्तों पोस्ट आ चुकी है। और क्या है, एक बार फिर से आप ध्यान से देखिएगा दोस्तों, पूरा वीडियो देखिएगा। पूरे वीडियो में आपके आपको पूरी जितनी भी आपके डाउट होंगे, जितना भी आपका डाउट होगा वो सारा डाउट आपका क्लियर हो जाएगा। लेकिन उसके लिए दोस्तों आपको पूरा वीडियो देखना पड़ेगा, क्योंकि जब आप पूरा वीडियो देखेंगे दोस्तों तो इसमें मैं पूरी चीज़ बताऊंगा कि कब कौन-कौन से बच्चे भर सकते हैं, क्या जिसकी डेट निकल चुकी है क्या वो फॉर्म भर सकते हैं, क्या जो ओवर हो, एज हो चुके हैं उनके लिए कुछ मतलब रिलैक्सेशन है, क्या बच्चे जो है जिसका इस बार इंटर है क्या वो इसमें शामिल होंगे। तो दोस्तों सारी चीज़ें जितने भी आपके डाउट होंगे वो सारी डाउट आपके क्लियर हो जाएंगे। सिलेबस क्या रहेगा, किस तरह से प्रश्न पूछा जाएगा, एग्जाम कब होगा, वो सारी चीज़ें दोस्तों एयरफोर्स आपका फिक्स कर देगा। आइए शुरू करते हैं दोस्तों। देख रहे हैं जैसा कि लिखा है ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन मतलब 22 जनवरी 2021। जी हाँ दोस्तों, 22 जनवरी 2021 से जो है ये स्टार्ट होगा। और दोस्तों याद रखिएगा 7 फरवरी तक जो है इसका रजिस्ट्रेशन होगा। जी हाँ दोस्तों, ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन 12 फरवरी से सात बारह जनवरी बाईस जनवरी से 7 फरवरी तक होगा। दोस्तों इसमें देखिए following document are be uploaded, कौन कौन से डॉक्यूमेंट लगेंगे दोस्तों उसको देख लीजिए। देखिए दोस्तों कक्षा 10 पास होना चाहिए पहली चीज़। दूसरी चीज़ दोस्तों इंटरमीडिएट पास होना चाहिए या फिर इक्विवेलेंट। इक्विवेलेंट का दोस्तों मतलब हुआ कि क्लास ट्वेल्थ मतलब पास होना चाहिए, या फिर दोस्तों कोई 3 year engineering diploma final year की मार्कशीट होनी चाहिए। If applying of the basis of third year engineering diploma a government polytechnic in prescribed stream. जी हाँ दोस्तों, अगर आप पॉलिटेक्निक किए हैं तब भी आप भर सकते हैं दोस्तों। वहीं आगे देखिए क्या क्या है आगे, ये तो ठीक है दोस्तों। क्या क्या लगेगा, पासपोर्ट साइज फ़ोटो लगेगी, थंब लगेगा आपका, सिग्नेचर लगेगा आपका, कैंडिडेट के पेरेंट्स जो होते हैं, अगर जो है वो कोई कैंडिडेट 18 साल के नीचे है तो उसकी भी सिग्नेचर लगेगी पेरेंट की दोस्तों, ठीक है, उससे कोई मतलब नहीं दोस्तों। चलिए आगे चर्चा करते हैं दोस्तों। डेट ऑफ बर्थ, जो कि सबसे ज़्यादा पूछा जाने वाला प्रश्न रहता है कि सर मेरी डेट ऑफ बर्थ इतनी है, क्या मैं इसमें अप्लाई कर सकता हूँ। तो दोस्तों याद रखिएगा 16 एक, एक का मतलब 16 जनवरी 2001, जी हाँ दोस्तों 16 जनवरी 2001 से लेकर के 16 जनवरी 2001 से लेकर के दोस्तों 29 दिसंबर, 29 दिसंबर 2004 तक, जी हाँ दोस्तों इसमें जितने भी बच्चे आएंगे, 16 जनवरी को किसी का जन्मदिन होगा दोस्तों, 16 जनवरी 2001 अगर किसी का जन्मदिन होगा तो वो भी इसमें शामिल होगा दोस्तों। अगर 29 दिसंबर 2004 किसी का डेट ऑफ बर्थ होगा दोस्तों तो वो भी शामिल होगा। तो याद रखिएगा 16 जनवरी 2001 से लेकर के 29 दिसंबर 2004 के बीच में कोई भी बच्चा होगा दोस्तों वो इसमें भर सकता है। ये दोनों डेट भी शामिल है दोस्तों, याद रखिए ये दोनों डेट भी शामिल है। आगे देखिए दोस्तों एक कंफ्यूजन और रहता है कि बच्चे जो है कभी-कभी पूरा क्लियर कर लेते हैं फेज, उसके बाद वो ओवर एज हो जाते हैं। ऐसा क्यों होता है दोस्तों? देखिए, in case a candidate clear all the stages of selection procedure then the upper age limit on the date of enrolment of 21 year. जी हाँ दोस्तों, अगर आपका जो फाइनल स्टेज है, मतलब टीयर 2 के बाद इंटरव्यू, इंटरव्यू के बाद इंटरव्यू की मेरिट दोस्तों, और इंटरव्यू की मेरिट निकलने के बाद अगर उसमें आपका नाम आ जाता है दोस्तों और आपकी एज 21 साल से ज़्यादा हो जाती है तो आप एलिजिबल नहीं होंगे, अर्थात दोस्तों आप बाहर कर दिए जाएंगे। सबसे ख़राब काम यही है एयरफोर्स का दोस्तों। आगे देखिए दोस्तों ग्रुप यक्स और ग्रुप वाई दोनों की वैकेंसी है दोस्तों। अब दूसरा जो सबसे ज़्यादा डाउट पूछा जाने वाला प्रश्न है दोस्तों, जी हाँ दोस्तों, दूसरा जो सबसे ज़्यादा पूछा जाने वाला प्रश्न है, बच्चे पूछते हैं कि सर मेरा मैथ में तो मैथ में मेरा इतना परसेंट है, मैथ में मेरा इतना परसेंट है, इंग्लिश में मेरा इतना है, लेकिन जो है सर जो है मैथ और इंग्लिश यही दोनों मेन है दोस्तों, मैथ और इंग्लिश, और बोल देंगे सर फिजिक्स में या साइंस में हमारा इतना हो गया है। तो दोस्तों उसके लिए क्या क्राइटेरिया है, आइए इसकी चर्चा करते हैं। सुनिएगा दोस्तों, पास्ड इंटरमीडिएट या इक्विवेलेंट एग्जामिनेशन, पहला चीज़ तो इंटर पास होना चाहिए। अगर पास हैं आप किससे, मैथ, फिजिक्स और इंग्लिश। यक्स ग्रुप के लिए दोस्तों मैं बता रहा हूँ, यक्स ग्रुप के लिए बता रहा हूँ कि इंटर पास होना चाहिए मैथ, फिजिक्स, इंग्लिश से दोस्तों। और दूसरा देखिए 50% मार्क के साथ, मिनिमम 50% मार्क होना चाहिए। 50% मार्क दोस्तों इंग्लिश में भी होना चाहिए, मतलब अगर इंग्लिश का दोस्तों 100 नंबर का पेपर है तो 50 नंबर आपके इंग्लिश में होने चाहिए। अथवा दोस्तों क्या है देखिएगा, 50%। देखिए अगर आप पॉलिटेक्निक से हैं दोस्तों तो उसमें भी 50% और 50% मार्क आपकी इंग्लिश में भी होने चाहिए दोस्तों। और in intermediate matriculation if not subject of diploma. तो दोस्तों वहीं अगर हम वाई ग्रुप की बात करें तो वाई ग्रुप के लिए दोस्तों इंटरमीडिएट पास होना चाहिए, ठीक है, minimum 50% mark aggregate and fifty, fifty percent mark. मतलब ये हुआ दोस्तों कि आपका इंग्लिश में चाहे आप यक्स ग्रुप में भरे चाहे आप वाई ग्रुप में भरे दोस्तों, इंग्लिश में आपको 50% मार्क लाना अनिवार्य है। जी हाँ दोस्तों, इंग्लिश में आपको 50% मार्क लाना अनिवार्य है। वहीं अगर आप यक्स ग्रुप से भरते हैं दोस्तों तो आपको इंग्लिश में 50%, मैथ में 50% और फिजिक्स में 50%। जी हाँ दोस्तों, मैं कहूँगा दोस्तों कि आप अप्लाई ज़रूर करिएगा, एग्ज़ाम दीजिएगा, देखिएगा कि क्या आप उसके एलिजिबल हैं, उसमें कर पाते हैं कि नहीं कर पाते दोस्तों। वहीं आगे अगर हम बात करें दोस्तों एजुकेशन बोर्ड लिस्ट, ये तो कोई दिक्कत नहीं दोस्तों, कहाँ से भरा जाएगा ये लिखा है। फिर मेडिकल स्टैंडर्ड क्या होना चाहिए, जी हाँ दोस्तों इसका तो कोई चर्चा ही नहीं करनी चाहिए दोस्तों मेडिकल स्टैंडर्ड की, क्योंकि सारे बच्चे जितने भी बच्चे होते हैं एक बावन से ऊपर ही रहते हैं, एक बावन से छोटा कोई बच्चा हमको आज तक दिखा नहीं है दोस्तों। मतलब ऐसा नहीं कह रहा हूँ कि नहीं दिखा है, मतलब कि क्लास ट्वेल्थ लेवल पे अगर है तो इतनी हाइट तो मिनिमम होगी दोस्तों। हाँ वो बात अलग है कि अपवाद में कुछ बच्चे रहते हैं, तो इसकी तो चर्चा करने की कोई ज़रूरत ही नहीं है दोस्तों। इसकी भी ये सब तो फिजिकल का फिजिकल में देखा जाएगा दोस्तों। टैटू नहीं होना चाहिए दोस्तों, इसको याद रखिएगा, टैटू कोई नहीं होना चाहिए। टर्म एंड कंडीशन में कोई दिक्कत नहीं है दोस्तों। और पे एंड अलाउंस ठीक है दोस्तों। ये तो इसकी जॉब सैलरी की बात है, जॉब सैलरी की का वीडियो हम एक बनाएंगे दोस्तों कि जॉब सैलरी क्या है। तो दोस्तों ये पूरा हमने दोस्तों बता दिया आपको। फेज वन भी आपका देखिए देखो लिखा है क्या क्या पूछा जाता है, वो सारी चीज़ें हैं दोस्तों। तो सिलेबस पर एक वीडियो लेकर आऊँगा। तो आखिर आपने देख लिया दोस्तों कि आपकी वैकेंसी आ चुकी है, अर्थात इंतज़ार दोस्तों अब ख़त्म हो गया। जी हाँ दोस्तों, आप इतने दिन से परेशान थे दोस्तों और आज आपका इंतज़ार ख़त्म हो गया। और लगातार जो है अब जॉब प्रोफाइल की भी एक वीडियो मैं लेके आऊँगा दोस्तों। और अगर वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक और शेयर ज़रूर कीजिएगा दोस्तों। नमस्कार, धन्यवाद। और आपका जल्द ही कोई कोर्स एक्टिव किया जाएगा दोस्तों। तो मिलेंगे अगले वीडियो में। नमस्कार, धन्यवाद।